अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, this is Bilal Azam और आप देख रहे हैं मेरा चैनल बीइंग अ ट्रैवलर। और चाइना और थाईलैंड की सीरीज़ करने के बाद मैं आ गया था वापस और मैंने काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स वगैरह रिसीव किए थे अपने चैनल के ऊपर के काफ़ी लोग पूछ रहे होते हैं यार आप कौन से गैजेट्स यूज़ कर रहे हैं, कौन सा मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, ये शॉट आपने किससे लिया हुआ है, ये शॉट किससे आपने लिया हुआ है। तो मैं भी आइडियली जब लोगों के व्लॉग्स देखा करता हूँ और अभी भी यही चीज़ें मैं भी लोगों की देख रहा होता हूँ, यार ये इसने किससे शॉट लिया हुआ है, ये कौन सा गैजेट यूज़ किया हुआ है। उससे फ़ायदा ये होता है कि अगर आप भी कंटेंट क्रिएशन की फील्ड के अंदर हैं और आपके पास कुछ गैजेट्स होते हैं तो आप जानना चाहते हैं कि यार ये वाला बंदा जो उनसे गैजेट यूज़ कर रहा है मुझे भी शायद ये वाला लेना चाहिए क्योंकि इसका रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा लग रहा होता है। तो मैं अपने कुछ अपना जर्नी पिछले 4 से 5 महीने का आपके साथ इसमें शेयर करता हूँ कि मैंने पिछले 5-6 महीने के अंदर अपने काफ़ी गैजेट्स मैंने अपग्रेड किए हैं। मेरे पिछले गैजेट्स क्या थे उसके ऊपर मैं अपनी पहले ऑलरेडी एक वीडियो वगैरह बना चुका हूँ, वो आप अगर देख सकते हैं, मैं नीचे लिंक भी लगा दूँगा। पहले मेरे पास सारे ये गैजेट थे और अब मैं अपने ये सारे गैजेट्स जो हैं वो मैं अपग्रेड कर रहा हूँ। प्लस मेरे वक्त के साथ साथ चीज़ें जो जो चेंज हो रही होती हैं, मेरी जो अपनी वेबसाइट है beingatraveler.com/gadgets, ये अगर आप मेरा लिंक ज़हन में रखें, जब भी आपने मेरे जो परमानेंट जो मैं अपने गैजेट हर टाइम जो यूज़ कर रहा होता हूँ या चेंज हो रहे होते हैं वो मैं अपने इस जो पेज है वेबसाइट के ऊपर अपने अपडेट कर रहा होता हूँ। इवन उसमें सिर्फ मेरे जो कंटेंट क्रिएशन के गैजेट नहीं है, मेरे TREKKING के क्या गैजेट्स हैं, मेरे CAMPING के क्या गैजेट्स हैं, इवन मैं शर्ट्स कौन सी पहनता हूँ, किस ब्रांड की पहनता हूँ, या मैं ट्राउज़र किसके पहनता हूँ, या सॉक्स कौन सी मैं पहनता हूँ, ये भी मैं अब अपनी फ़िक्स कर चुका हूँ अपने पूरे ट्रैवल के लिए। इसलिए आपने देखा होगा मेरी शर्ट्स फिक्स होती हैं, जो मैंने एक ही ब्रांड की मैं एक ही कलर की शर्ट जो है वो मैं फ़िक्स कर ली हुई है मैंने। और इसी तरह मैंने अपने TREKKING शूज़ भी और ट्राउज़र्स वगैरह भी। फ़ायदा यही होता है कि यार आपको एक तो प्रेपरेशन में आसानी होती है और फिर ट्राइड एंड टेस्टेड आप इतनी ज़्यादा चीज़ें लेने के बाद अपनी चीज़ को ट्रैवल को जितना सिंपल कर लो उतना सबसे ज़्यादा आपके लिए बेहतर होता है। तो वो आपने लिंक ज़रूर जो है वो चेक कर लिया करना जब भी आगे फ्यूचर में आपको देखना हो। एनीवेज, तो नंबर 1 चीज़ ये थी कि मैं जब अपने चित्राल और हुंजा के ट्रिप के ऊपर निकला था तो वहाँ पे मैंने डिसाइड किया था कि यार मैं अब आइंदा से अपनी इस सीरीज़ के अंदर अपने जो DSLR के साथ साथ मैं थोड़ी सी अपनी व्लॉगिंग मोबाइल से भी करूँगा, जिसके लिए मैंने सबसे पहले ये मोबाइल ख़रीदा। काफ़ी ज़्यादा महंगा था ये वाला सैमसंग S22 Ultra। इसका कैमरा क्योंकि बहुत अच्छा था और DSLR पहले मैं यूज़ कर रहा था। बाय the way ये जो आप इस वक्त वीडियो देख रहे हैं ये भी मेरा जो DSLR है A7 III, इससे शूट हो रही है। लेकिन अब इस कैमरे को मैं सिर्फ और सिर्फ इस तरह इंडोर या जो मेरी कॉर्पोरेट वीडियोज़ मैं बनाता हूँ, जो मेरी कंपनी है वीडियो प्रोडक्शन की protect.pk के नाम से, वहाँ पर मैं अपनी जो शूट्स वगैरह वो मैं अपने इस कैमरा से ज़रूर शूट करता हूँ। लेकिन मुझे आइडली मैं यही सोच रहा था मैं अब अपने मोबाइल के ऊपर शिफ्ट हो जाऊँगा। तो मैंने ये चीज़ थोड़ी सी टेस्टिंग के लिए जो गिलगित और हुंजा था वहाँ पे की, रिज़ल्ट अच्छे थे, लेकिन मुझे इसमें थोड़ा सा मसला आ रहा था जो स्टेबलाइजेशन का। तो मैं वापस आया और चाइना क्योंकि मैंने फ़ौरन निकलना था, उसके लिए मैंने गिम्बल ढूंढी कि मैंने यार इसके साथ अब मुझे गिम्बल एक अच्छी चाहिए जो मेरी स्टेबल फुटेज दे सके। तो मार्केट में गिम्बल जो थी इस वक्त दो बहुत अच्छी चल रही थी फीडबैक। एक थी DJI की गिम्बल जो है I think 6 model है उसका, और एक थी ये Insta360 company की, Insta360 company की ये गिम्बल है, बड़ी ज़बरदस्त। तो मैंने रिसर्च करने के बाद अल्टीमेटली इस गिम्बल को ही ख़रीदा। उसकी वजह मेन यही थी कि ये जो गिम्बल है इसकी एक तो बैटरी लाइफ बहुत अच्छी है, ये 12 घंटे की थी और ये बड़ी क्विकली आपकी बंद हो जाती है और बड़ी क्विकली आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं और बहुत ही इसकी स्मूथ फुटेज और इसके अंदर ट्रैकिंग बहुत ज़बरदस्त है। अगर आप अपने फेस ट्रैकिंग बड़ी अच्छी हो जाती है इसके अंदर। और प्लस सबसे मुझे जो अच्छा चीज़ लगी कि इसके अंदर ये देखें कि बिल्ट इन ही इसका अपना एक ट्राइपॉड लगा हुआ है, और जबकि DJI का जो था ये जो अब उसकी गिम्बल थी उसके अंदर आपको ट्राइपॉड भी अलहदा से लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से वो गिम्बल इतनी बड़ी हो जाती है। इसका फ़ायदा यह है कि ये इसका ट्राइपॉड जो है वो ऐसे इसके अंदर चला जाता है और अगर आपने जब यूज़ करनी है आप इसका ट्राइपॉड अंदर कर दें और जब आपने इसको कहीं पर रखना है तो आप इसका अंदर से ही ट्राइपॉड निकालते हैं। प्लस इसकी बैटरी लाइफ 12 घंटे थी, उसकी 6 घंटे थी। तो ये सारी चीज़ों करने के बाद दूसरा गैजेट जो मैंने ख़रीदा वो था फिर ये। अच्छा, इसके बाद जब मैं एडिटिंग कर रहा था, मेरा जो लैपटॉप था वो क्रैश कर गया, हार्ड उसकी उड़ गई और बहुत ज़्यादा वो मुझे ऑलरेडी तंग कर रहा था, बहुत स्लो था। यानी कि मैं जब उस पर अपना 4K के ऊपर 30 मिनट का व्लॉग एडिट करता था और रेंडर कर, पहले तो एडिटिंग में ही इतना स्लो था और इतना तंग करता था कि जब मैं उसको एडिट करके रेंडर करता था 30 मिनट का व्लॉग ऑलमोस्ट मेरा कुछ 7 घंटे, 6 से 7 घंटे ले जाता था रेंडर होने के अंदर। चीखें निकल रही होती थी, आग की तरह गर्म हो जाता था, तो जिसकी वजह से मुझे भी ये था कि यार मैंने अपना लैपटॉप अपग्रेड करना है। करते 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 मैंने लोगों से बहुत ज़्यादा मशवरे किए और जितने भी कंटेंट क्रिएशन के अंदर लोग हैं उन लोगों के साथ भी बहुत ज़्यादा डिस्कस किया और मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि मुझे शायद अब अल्टीमेटली मैकबुक के ऊपर शिफ्ट होना पड़ेगा, because जितने भी कंटेंट क्रिएशन के अंदर लोग थे वो मुझे मैकबुक पे ही शिफ्ट होने का कह रहे थे। अल्टीमेटली मैंने <laughs> दिल गुर्दा जो है वो बड़ा करके बहुत ज़्यादा महंगा मैंने मैकबुक ख़रीद लिया और मैंने ख़रीदा MacBook Pro M1 Max with 64 GB RAM and 2 terabyte उसकी जो हार्ड डिस्क है, जो SSD की स्पेस है। काफ़ी ज़्यादा हाई स्पेक्स मैंने इसलिए ली कि यार अब एक दफ़ा ही मैं जब पैसा लगा रहा हूँ तो फिर ज़रा हाई स्पेक्स का ही ले लेते हैं। आल्दो मार्केट के अंदर M2 भी आ चुका था और M3 भी अभी लॉन्च हो गया रिसेंटली, लेकिन जो M1 की ही अभी स्पीड है वही बड़ी ज़बरदस्त है और जो पैसों की रेंज है वो भी बहुत ज़्यादा इसकी महंगी थी। इवन जो M1 Max है उसकी स्पेक्स ऑलमोस्ट M2 के बराबर ही हैं, तो या मैं M2 ले लेता या मैं M1 Max ले लेता।
तो मुझे थोड़ा सा अच्छी डील मिल रही थी M1 Max के अंदर, ये मैंने ले ली। बाय the way इन सब गैजेट्स की जितनी भी प्राइसेस हैं वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बता सकता, because ये टाइम के साथ थ्रू आउट चेंज भी होती रहती हैं। तो जो मैं अपने गैजेट्स के नाम बता रहा हूँ, बस गूगल पे जाके इनका नाम लिखेंगे तो आपको इनकी लेटेस्ट प्राइस नज़र आ जाएगी। मैकबुक के ऊपर शिफ्ट होने के बाद जैसे ही मैंने पहला व्लॉग मैंने रिलीज़ की, वो रेंडर किया, एडिट किया, तो जनाब वही मेरी वीडियो जो मेरे नॉर्मल लैपटॉप के ऊपर, असूस का मेरा लैपटॉप था, बड़ी अच्छी स्पेक्स थे उसकी, लेकिन जनाब वो जो मेरे 6 से 7 घंटे लगता था, इसने 30 मिनट के अंदर मेरा व्लॉग जो है वो निकाल दिया रेंडर करके। मैं तो वहीं पे ब्लोन आउट हो गया यार कि ये क्या लेवल है, कहाँ 6 से 7 घंटे, कहाँ 30 मिनट। तो मैंने कहा यार चलो पैसे पूरे हो गए हैं, यानी इसकी वजह से मेरी जो प्रोडक्टिविटी थी इतनी ज़्यादा बढ़ गई, जिसकी वजह से मुझे अब अपना टाइम मिल जाता है कि मैं Instagram का कंटेंट भी बना सकूँ, मैं TikTok के लिए भी बना सकूँ, मैं Facebook के लिए भी बना सकूँ। और अल्टीमेटली जैसे मैंने बनाया, मेरी ऑडियंस वहाँ पर शायद वेट ही कर रही थी, एकदम मेरी जो है वो इतनी ऑडियंस बढ़ गई कि मेरा Instagram भी और मेरा TikTok और Facebook भी, मैं उन पे चीज़ें डालता ही नहीं था कभी, लेकिन अब मैं उधर भी अपनी जो है वो शॉर्ट फॉर्म के अंदर अपना कंटेंट डालता हूँ, जिसकी वजह से वहाँ पे भी मेरा बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है लोगों का। तो this was just because कि मैंने एक अच्छे गैजेट के ऊपर इन्वेस्टमेंट की। लेकिन एक चीज़ ये भी याद रखनी है, आपने जब भी कंटेंट क्रिएशन के अंदर एंटर होना होता है तो एकदम नहीं पैसा लगा लेना होता, स्टेप वाइज जाना होता है। मैंने देखे कहाँ 2016 के अंदर कंटेंट क्रिएशन स्टार्ट की, लेकिन 2019 में जब मैंने जॉब छोड़ी और इसको काम को सीरियसली स्टार्ट किया, एक्चुअल में 19 के अंदर मैं सीरियसली इसके अंदर आया। 19 के बाद भी देख लें कोई 23, 2016 से लेकर 2023 टोटल आलमोस्ट कोई 7 साल बाद जाके मैंने बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आहिस्ता आहिस्ता करना शुरू किया। अल्टीमेटली मैं अब चाइना जाने के लिए तैयार था और मैं देख रहा था कि यार ठीक है लो जी, ये मेरा गैजेट हुआ करेगा, इसको पॉकेट से निकालेंगे। इसका भी बड़ा फ़ायदा यही था कि ये बड़ी अच्छी पॉकेट के अंदर जो है वो आ जाती है, तो आराम से आपने ये मैग्नेट लगा होता है, आप इससे उतारते हैं और इसको आराम से सिंपल आप इसको ऐसे क्लोज़ कर लेते हैं। ये आप इसको अंदर करते हैं और ये छोटी सी आपकी पैक होकर आपकी पॉकेट के अंदर चली जाती है और मोबाइल भी आपका पॉकेट में चला जाता है। तो मेरा तो प्लान था ये भी बड़ा अच्छा फिट हो गया। हाँ, इसके साथ साथ ही मैंने अपना जो माइक था, पहले हम DSLR का लगाते थे बहुत बड़ा, वो मैं ऑलरेडी ये ले चुका था DJI का माइक। इसका सबसे अच्छी चीज़ यही है कि छोटा सा ये माइक होता है, वायरलेस होता है और आप आराम से इसको यहाँ से ऑन करते हैं और इधर अपनी पॉकेट के साथ लगा लेते हैं या अंदर। अभी जो आप इस वक्त मेरी आवाज़ सुन रहे हैं वो इसी माइक से सुन रहे हैं। इसके साथ क्योंकि दो मिलते हैं तो एक माइक मैंने अपने DSLR के साथ लगाया हुआ और एक इस वक्त मेरे हाथ में है। तो ये भी बहुत ज़बरदस्त मेरी इन्वेस्टमेंट रही, ये भी महंगी आइटम थी, लेकिन अब मैं आहिस्ता आहिस्ता महंगी आइटम्स की तरफ जा रहा हूँ। अच्छा, उसकी वजह यह है कि वो जो इतना बड़ा माइक लगाते थे वो भी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होता था, प्लस इसकी आवाज़ वगैरह बहुत अच्छी होती है और बहुत ज़्यादा नॉइज़ कंट्रोल हो जाता है। तो ये आप सिंपल अपने अंदर लगा लेते हैं और आप अपना माइक यूज़ कर लेते हैं। तो ये मेरा जनाब पूरा जो मेरा व्लॉगिंग का गैजेट थे वो ये सिर्फ तीन ये थे, ये एक गिम्बल, एक ये और एक ये माइक। हुआ क्या, हुआ ये कि जब मैंने जैसे ही मैकबुक लिया और मैकबुक के बाद मैंने जब इससे अपना सैमसंग के मोबाइल से अपना डाटा ट्रांसफ़र करना शुरू किया इसके ऊपर अपने मैकबुक के ऊपर, तो भाई ये तो मैकबुक कहता भाई मैं तो सिर्फ एप्पल की चीज़ें ही जो है वो मेरी दोस्ती है, मैं इनसे कोई चीज़ें अपनी ट्रांसफ़र नहीं करूँगा एंड्रॉयड के फ़ोन से। तो मैं तो फंस गया यार। उसके अंदर मैं थर्ड पार्टी ऐप्स भी यूज़ कर रहा हूँ, कभी मैं तार के साथ कोशिश कर रहा हूँ कि डाटा ट्रांसफ़र हो जाए, वो तो बहुत ज़्यादा तंग करता है, मैकबुक को लिफ्ट ही नहीं करवाता ना एंड्रॉयड को। अल्टीमेटली चाइना जाने में 2 दिन रह गए थे और मुझे फिर यही मैंने फाइनली डिसाइड किया कि मुझे एप्पल का ही फ़ोन लेना पड़ेगा ताकि मैं अपना ईजीली फुटेज वगैरह वगैरह ट्रांसफ़र कर सकूँ। तो जनाब फाइनली मैं शिफ्ट हो गया अपने आईफोन के ऊपर, जो मैं पिछले कई सालों से अपने आप को रोक के रखा हुआ था कि यार मैंने नहीं करना। लेकिन अब आकर जब मैंने इसके कैमरे की स्पेक्स देखी आईफोन 14 की, आईफोन 14 प्रो की स्पेशली, तो मैंने समझा कि यार वाकई अब आकर इसका जो कैमरा क्वालिटी है वो DSLR को मात दे सकता है। नॉर्मली लोग बहुत ज़्यादा मोबाइल से पहले भी वीडियोस बना रहे थे, स्पेशली अगर आपने देखा हो मेरी जो ईरान और टर्की की सीरीज़ थी वहाँ पे थोड़ा सा DSLR use करने में मसला था, तो मुझे मोबाइल यूज़ करना पड़ा था। लेकिन मेरे पास उस वक्त मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था और पहली दफ़ा मैंने मोबाइल पे शूट किया था, मुझे ख़ुद भी मज़ा नहीं आया था, बहुत ज़्यादा अनस्टेबल फुटेज और नॉइज़ और ये सब कुछ। लेकिन जब मैंने इसकी फुटेज देखी तो मैं बहुत इंप्रेस हुआ। मुझे तो सैमसंग से भी बहुत अच्छी स्मूथ लगी। इसमें थोड़ी सी फ्रेम रेट का फ़र्क रहता है, बहुत ज़्यादा शार्प है, बहुत ज़्यादा चौपी आती है, आंखों को थोड़ी सी जर्की जर्की फील होता है। लेकिन इसका जो फ्रेम रेट सेटिंग है जो ऑटोमेटिकली ये शिफ्ट करता है लाइट के हिसाब से, that is awesome. तो मुझे ये तसल्ली हो गई कि यार अच्छा गैजेट है, 1-1.5 महीने के लिए ट्रैवल पे जा रहा हूँ तो ये मुझे अच्छा आउटपुट देगा। और वाकई इसने भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट दिया और मुझे लगता है कि मेरी ये वाली इन्वेस्टमेंट भी काम आई और मैं इसके लिए भी आपको रिकमेंड करूँगा। एंड में मैं आपको बताऊँगा कि आपको मैं रिकमेंड कौन सा कर रहा हूँ कौन सा नहीं कर रहा। अभी फ़िलहाल देखें मैंने लिए क्या क्या गैजेट जो मेरे पास पहले नहीं थे। इसके अलावा ये तो मेरा पुराना गैजेट ही है, मैंने वैसे ही डिस्प्ले के लिए आपके सामने रखा हुआ है। ड्रोन मैं ऑलरेडी यूज़ कर रहा हूँ, ड्रोन DJI Air 2, और मैं बहुत सेटिस्फाई हूँ। इसको मुझे अभी तक अपग्रेड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इसको यहीं पर बैठे रहने देते हैं। इंटरनेशनल टूर्स में ये मेरे साथ नहीं जा सकता because बहुत ज़्यादा मसला होता है एयरपोर्ट्स के ऊपर भी, और काफ़ी मुल्कों के अब ड्रोन को लेकर बहुत ज़्यादा सख्त कवानीन बनते जा रहे हैं, जिसकी वजह से मैं अपने आप को रिस्क में नहीं डालता। हाँ, बाइक टूर्स पे आप अगर आप निकलते हो इंटरनेशनल तो आप बैग्स के साथ ही अपने बाइक के अंदर लेके निकल जाते हो, लेकिन एयरपोर्ट पे जो चेकिंग्स होती हैं बहुत ज़्यादा मसला होता है। तो ये पाकिस्तान टूर्स के लिए फ़िलहाल रखा हुआ, इंटरनेशनल टूर्स में ये यूज़ नहीं होता। अगला गैजेट जो मैंने यूज़ किया, I think शायद मैं पहले ही बता सकूँ, वो है मेरा Insta360 जो कैमरा है। ये Insta360 वही कंपनी है जिसका ये गिम्बल है। ये Insta360 का जो X3 model है ये मैं यूज़ कर रहा हूँ और आपने मेरी फुटेज देखी होगी। सबसे अच्छी चीज़ ये होती है कि ये पूरा कैमरा जो है वो ऐसे खुल जाता है और काफ़ी लंबी इसकी स्टिक होती है और ये स्टिक को गायब कर देता है और आपका 360 पूरा व्यू लेता है और आप कोई भी उसका जो एंगल है वो अपना सेलेक्ट करके अपनी फुटेज के अंदर ले आते हो। और इसका फ़ायदा यही होता है कि बहुत सी ऐसी जगहें जहाँ पे नॉर्मल शूट आप नहीं कर सकते, वहाँ पे ये कैमरा आपके काम आता है। तो इस कैमरे का यूजेज बहुत लिमिटेड है, लेकिन फिर ऐसा यूजेज है जहाँ पे कोई और कैमरा रह जाता है, इससे ही फुटेज आती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने मेरी चाइना की वो वाली एपिसोड देखी हो जिसमें मैं वो मोस्ट डेंजरस ट्रेल जो पहाड़ के साथ करके गया था, वो सारा का सारा शूट इसकी वजह से हुआ। ये मैंने इधर सर पे लगाया हुआ था और भी हर तरफ से मेरा शूट ले रहा था। और अगर मैंने ये नॉर्मल हाथ में दूसरा कैमरा, आपने हालत देखी है वहाँ पे क्या मेरी हालत हो रही थी और कैसे पकड़ पकड़ के जाना था, तो आप तो कोई कैमरा पकड़ना वहाँ पे बहुत मुश्किल है। तो जिसकी वजह से ये कैमरा हर टाइम जो है वो काम आया, चारों तरफ से फुटेज ले रहा था, ऊपर नीचे, पाँव की, पीछे की। तो ये Insta360 की इन्वेस्टमेंट वही बंदा करे जो प्योरली इस फील्ड के अंदर घुस चुका है, क्योंकि इसका यूजेज बहुत कम है और फ़ायदा तभी है जब आपका बहुत ज़्यादा प्रोफेशनली काम कर रहे हो, पक्के यूट्यूब से बड़ी अच्छी इनकम आ रही हो, अदरवाइज़ नहीं। लेकिन it's a very good gadget, ये आपकी जो किट है उसके अंदर होना ज़रूरी है। तो फाइनली अब उस गैजेट की तरफ जाते हैं जो बिल्कुल मेरा आज ही पहुंचा और मैं आज आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, जिसकी वजह से मेरी बाय the way ये वीडियो बनाना ज़हन में आया कि यार मुझे ये वीडियो बना देनी चाहिए। वो है जनाब मेरा ये छोटा कैमरा DJI का ही एक्शन ओज़मो एक्शन 4 मॉडल है इसका। मैं बड़ी देर से अपना जो मेरा एडवेंचर कैमरा था, एक्शन कैमरा था, मैं अपना GoPro use कर रहा हूँ। आलमोस्ट 2016 से मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। मैंने सबसे पहले GoPro का हीरो 4 लिया और फिर मैंने ये हीरो 7 लिया था 2017 में ये वाला मॉडल। उसके बाद मैंने अपग्रेड करने की मुझे ज़रूरत फील नहीं हुई because इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा था और बहुत कम कम जो है वो अपग्रेडेशन ये दे रहे थे आहिस्ता आहिस्ता। और आहिस्ता आहिस्ता GoPro का अगर आप देखें, इनको इतने साल हो गए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मसला इसके अंदर क्या था कि इनकी फुटेज दरमियान में ही हैंग हो जाता है, बंद हो जाता है। आप बाइक चलाते हुए जा रहे होते हैं और आपने ये कैमरा लगाया होता है हेलमेट के ऊपर, आपको पता ही नहीं होता आपका मोबाइल ये कैमरा हैंग हुआ हुआ है और फुटेज ही नहीं बन रही, हीट अप हो जाना इसके इशू। और फिर सबसे बड़ा कि ये लोग, आपने अगर इसके साथ माइक लगाना है, because जब आपने अपनी व्लॉगिंग करनी होती है हेलमेट के ऊपर लगा कर, तो आपकी इसकी जो जितनी भी यहाँ पे आप सेटिंग करते हैं इसको लगाते हैं, आपने यहाँ पे अंदर माइक लगाया होता है। अब वो माइक लगाने के लिए कहता है कि अलहदा से गैजेट्स ख़रीदो। तो मेरा जो 7 वाला मॉडल था उसके लिए वो कहता है जनाब आप अलहदा से गैजेट ख़रीदें, उसके लिए ये माइक का अडॉप्टर अलहदा से आपको कोई 17-18 हज़ार रुपये का ये इतना सा माइक का गैजेट ख़रीदना पड़ता है। फिर आपको ये 2-3 हज़ार रुपये का ये अलहदा से उसका नया एक जैकेट ख़रीदनी पड़ती है कि जिसके अंदर ये जो माइक है ये फ़िट हो जाए, और फिर आप अपना GoPro इसके साथ अंदर अटैच करते हैं। ये तो था मेरे GoPro 7 के लिए। अब मेरा प्लान था यार मैं टाइम के साथ साथ अपना इसको GoPro को शिफ्ट करूँगा आगे किसी और मॉडल के अंदर, लेकिन जब भी ये मॉडल रिलीज़ करते थे मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं होती थी। मैं कहता था यार कोई ये बहुत कोई अच्छी अपग्रेड नहीं इन्होंने दी, स्टेबलाइजेशन पहले ही आ चुकी थी, वो खाम खा उसको स्टेबलाइजेशन को ही अपनी प्रमोट करते जा रहे थे, थोड़ा बहुत हाइपर लैप्स और टाइम लैप्स वो बंदा बहुत कम यूज़ करता है। नॉर्मल फुटेज आपको ये चाहिए होती है यार, कलर अच्छे होने चाहिए और फुटेज अच्छा होना चाहिए। प्लस मसला क्या आ रहा था, मसला ये था कि GoPro की फुटेज का कलर और ड्रोन की फुटेज का कलर जब आप देखते हैं आपको एडिटिंग में इतनी मेहनत करनी पड़ती है, इसके कलर कोई और होते हैं और इसके कलर बिल्कुल ही कोई और होते हैं, और DJI के कलर बहुत ज़बरदस्त होते हैं। और इसके साथ साथ आपका जो DSLR था वो भी फिर भी मैच कर जाता है ड्रोन के साथ, ये नहीं करता, बहुत ही सैचुरेटेड कलर और हाई फ्रेम रेट भी नहीं आपको मिल रहा होता। अल्टीमेटली मैंने जब देखा उन्होंने मीडिया मोड निकाला, उन जो यूज़र थे जितने भी मैंने लोगों से पूछा वो बहुत ज़्यादा तंग थे कि यार ये जब आप माइक लगाते हैं तो आपको बैटरी वाला पूरा आपको ओपन करना पड़ता है और आप हल्की सी बारिश भी हो जाए तो पानी अंदर जाने के चांस होता है बैटरी वाली जगह से, यानी आपने अगर माइक लगाना है तो आपको बैटरी वाला भी पोर्शन का पूरा उतारना ही पड़ेगा। तो ये वाले मसले मसाइल आपके थे जो GoPro अभी तक 11 मॉडल आ चुका है और मैंने नहीं लिया था। मैं समझता था शायद ही अगला मॉडल दे दें, शायद अगले मॉडल में थोड़ा बेहतर कर दें। प्लस मुझे सबसे ज़्यादा जो ख्वाहिश रही है अपने इन मॉडल से, क्योंकि मैं इससे व्लॉगिंग भी करता रहा हूँ थ्रू आउट, बहुत ज़्यादा मैंने व्लॉगिंग भी की है इससे। मेरा ये था कि यार इतनी दुनिया अब AI के ऊपर शिफ्ट हो गई है और इतने ज़्यादा अच्छे स्मार्टफोन, छोटे छोटे से कैमरे होते हैं यार इनके अंदर अगर आप देखें, लेकिन इसके अंदर इन्होंने जो बुके इफेक्ट जो ब्लर करती है इमेज को, और आप जब व्लॉग कर रहे होते हैं पीछे वाला एरिया ब्लर हो जाता है, वो अच्छा लगता है आपको व्लॉगिंग करते हुए। तो यार आप इसमें भी दे दो, ये इतना बड़ा आपने कैमरा रखा हुआ है, इसकी निस्बत तो ये बहुत बड़ा है कैमरा, लेकिन अभी तक इसके अंदर इस तरह की कोई चीज़ नहीं आ रही थी। तो अल्टीमेटली DJI ने ये जो अपना ये काफ़ी देर से DJI इसके साथ मुकाबला करने की कोशिश कर रहा था। ओज़मो एक्शन इन्होंने 1 निकाला, 2 निकाला, 3 निकाला, मुझे नहीं इंप्रेस किया। जब इन्होंने ये 4 निकाला है तो इसके अंदर जो सबसे मेन चीज़ इन्होंने दिया है, सबसे पहले तो उसने मुझे अट्रैक्ट किया वो था इसका क्विक रिलीज़ और क्विक जो है वो आपका रिमूव करना। आपको जब GoPro आप लगाते हैं तो आपको इसके नीचे ये जो पूरा गैजेट है इसके अंदर जब आप लगाते हैं तो आपको बार बार ये जो स्क्रू लगे हुए हैं इसके साथ आपको इसको टाइट करना पड़ता है। आपने हेलमेट कहीं पर रख के अंदर जाना है तो आपको कैमरा क्योंकि साथ लगा होता है तो पूरा हेलमेट आपको अपने साथ साथ लेके जाना पड़ता है, या आपको इसके जो स्क्रूज़ हैं वो आपको खोलने पड़ते थे। तो ये है जनाब DJI का Osmo Action 4। और एज अ मोटो व्लॉगर आपको बहुत ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि यार आपको कैमरा बार बार उतारना होता है, जिसके लिए देखिए अब इन्होंने मैग्नेट सिस्टम बना दिया है। सिंपल मैग्नेट है और नीचे इसके क्लिप्स हैं और ये आराम से इसके अंदर फिक्स हो जाता है। आप इसको एडजस्ट करो और अगर आपने खोलना है इसके नीचे इधर क्लिप है, क्लिप आप दबाते हो और आपका ये कैमरा रिमूव हो जाता है। तो यार सबसे पहली चीज़ जो थी वो तो ये थी। अब मैंने नेक्स्ट चीज़ देखनी थी कि यार इसके कलर्स वगैरह क्या हैं। इन्होंने 10 बिट के अंदर कलर दे दिए, 4K के अंदर 120 FPS इन लोगों ने फुटेज दे दी। तो उसके बाद जब मैंने रिव्यूज़ वगैरह देखे तो मुझे तो भाई गेम इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। प्लस इन्होंने पूरा एक बैटरी पैक भी साथ मैंने इसका जो कॉम्बो लिया, आपको पूरा बैटरी पैक मिल जाता है इसके अंदर और इसी के अंदर आपकी सारी बैटरीज जो है वो चार्ज भी हो जाती हैं। ये बड़ी अच्छी चीज़ थी। प्लस इन्होंने इसी तरह आपको एक व्लॉगिंग के लिए आपने इन्होंने स्टिक भी दे दी कि आप व्लॉगिंग स्टिक के ऊपर भी इसी तरह कैमरा लगाएं और ये आपका जो है वो कैमरा रेडी, और आप इससे अब इस तरह व्लॉगिंग भी कर सकते हैं।
और सबसे अच्छी चीज़ अब मुझे क्या नज़र आ रही थी कि मैं जैसे आहिस्ता आहिस्ता एक एप्पल के इको के सिस्टम के अंदर एंटर होके मुझे फ़ायदा होना स्टार्ट हुआ कि मैंने एप्पल का ही मोबाइल लिया और एप्पल का ही मैंने लैपटॉप लिया, तो दोनों सिंक हो गए, डाटा ट्रांसफ़र कोई तार नहीं लगानी पड़ती, ठक करके एयर ड्रॉप के थ्रू आपका जो है वो सारा डाटा ट्रांसफ़र हो जाता है। इसी तरह मैं अब आहिस्ता आहिस्ता मुझे फ़ील हुआ कि मैं अब DJI के भी इकोसिस्टम में एंटर हो रहा हूँ, इसका भी मुझे फ़ायदा होने वाला है। कैसे? ये DJI का कैमरा, DJI का रिज़ल्ट, DJI का ही जो ये माइक है और ये DJI का नेक्स्ट मेरा ये वाला कैमरा। जब आप एक ही कंपनी के सारे के सारे गैजेट्स यूज़ कर रहे होते हैं, उनकी कंपैटिबिलिटी आपस में एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, जिसकी वजह से आपका जो ओवरऑल रिज़ल्ट फिर आता है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है और तंग नहीं करता। तो इसलिए इसका फ़ायदा ये हुआ कि ये DJI का जो कैमरा ये वाला और ये DJI का ये कैमरा पीछे, क्योंकि कंपनी एक है तो रिज़ल्ट इनके आपस में अब मैच करते हैं। जब मैं GoPro और ड्रोन के कैमरा फुटेज करता था तो इसको इस जैसी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कलर ग्रेडिंग और कलर करेक्शन करनी पड़ती है, तब जाके आपको आपका डिफरेंस ख़त्म होता है। लेकिन जब आप DJI का ही ये वाला कैमरा यूज़ करेंगे और DJI का ये वाला कैमरा यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, और जो टेक्नोलॉजी इसमें होगी वही आलमोस्ट इसके अंदर वो यूज़ कर रहे होंगे, तो आपकी फुटेज बहुत ज़्यादा स्मूथ आएगी। और ओज़मो एक्शन की सबसे अच्छी बात आप ये देखें कि जैसे मैंने अब बताया कि GoPro के लिए अगर आपने माइक लगाना है तो पहले GoPro लो, फिर उसके साथ मीडिया मोड अलहदा से उसके ऊपर जैकेट चढ़ाओ और जैकेट चढ़ा के या इस तरह का माइक का अडॉप्टर खरीदो और फिर उसके साथ माइक लगाओ। जबकि इन्होंने सिंपल क्या किया है, ये सबसे बड़ा पॉइंट कि आप सिंपल इन्होंने C type की ऑप्शन दे दिया, उसी C type वाली जगह से आप अपना कैमरा भी चार्ज कर सकते हो और उसी C type पे आप अपना डायरेक्ट माइक लगा सकते हो, कोई मीडिया मोड नहीं चाहिए। आराम से मैंने जाके ये एक अदद C type वाला माइक ख़रीदा है, जिसकी पिन जो है वो एंड पे C type है। ये मॉडल है OXC, ये चाइनीज़ ब्रांड ही है और मुझे ये फी सेंटर से आराम से मिल गया। और ये भी मैं अपने जो मेरा गैजेट्स वाला लिंक है beingatraveler.com/gadget, वहाँ पे मैं इसका लिंक भी लगा दूँगा। सिंपल आपने इसको C type को यहाँ पे लगाया और that's it, ये आपका रेडी हो जाता है। आप आराम से इसको देखें, अब आपने व्लॉगिंग करनी है, यहाँ से उतारा और लगा दिया। और इसी तरह ही आप यहाँ पे अगर आपके पास DJI का वायरलेस माइक है, जो कि मेरे पास ये वाला है, आराम से आप DJI का जो माइक है वायरलेस वो भी आप आराम से यहाँ पे लगाएंगे और अपना जो है वो यहाँ पे माइक लगा कर आप अपना वायरलेस भी व्लॉगिंग कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है एक ही कंपनी की चीज़ें लेने का कि DJI का ये वाला मोबाइल, DJI का माइक और DJI का ये सब कुछ, तो आपकी वो जो इकोसिस्टम है वो एक दूसरे को फिर सपोर्ट करता है। तो ये तो थे यार मेरे लेटेस्ट गैजेट्स जो मैंने कहा चले मैं आपके साथ अपडेट कर दूँ। आखिरी गैजेट जो मेरा अब अगला आने वाला है वो भी DJI का ही है और वो गेम चेंजर है, वो गेम चेंज करने वाला है, वो इसकी गेम भी ख़त्म करने वाला है और वो है जनाब DJI का Pocket 3, जो रिसेंटली आप इन लोगों ने अभी लॉन्च की है। मैं फ्लैट हो गया हूँ, मुझे लग रहा है कि मेरी सारी की सारी व्लॉगिंग इसी के ऊपर शिफ्ट हो जाएगी। अभी मैं ताज़ा ताज़ा आया हूँ चाइना से और थाईलैंड से, और अगला भी एक दो ट्रिप्स करने के बाद मैं अभी इसके फीडबैक्स देख रहा हूँ, लोगों के रिव्यूज़ देख रहा हूँ, और इसके अंदर अगर कोई फ्लॉलेस नज़र आया, कोई बहुत ज़्यादा मसले मसाइल ना नज़र आए, तो शायद मैं इसके ऊपर शिफ्ट हो जाऊँ। छोटी सी पॉकेट है, DSLR के लेवल का उसका रिजल्ट है, इसके रिव्यू ज़रूर देखिएगा। सबसे अच्छी बात क्या है, जो इसका कैमरा है जो प्रूवन है कि यार बहुत ही इनके ड्रोन के अच्छे कैमराज होते हैं। और इसी कैमरे के आगे अगर आप देखें तो ये जो इसकी छोटी सी इसकी कैमरे की गिम्बल लगी होती है, इन्होंने सिर्फ इसी कैमरे के नीचे स्टिक को लगा दिया, यानी वही हाई क्वालिटी 1 इंच सेंसर के कैमराज जो कि ड्रोन के होते हैं, वही 1 इंच का सेंसर इन्होंने इस DJI pocket के अंदर दे दिया। और क्या फुटेज, क्या स्मूथ। अच्छा अब देखें इन मोबाइल्स के अंदर स्टेबलाइजेशन होती है, लेकिन जो स्टेबलाइजेशन ये देखिए ये इसके अंदर होती है ना, इनके जो 3 एक्सिस वाली स्टेबलाइजेशन होती है वो इसकी स्टेबलाइजेशन नहीं होती। प्लस बहुत छोटा हो गया है, कहाँ कैमरा ये वाला भी इतना बड़ा और वो बहुत ज़्यादा छोटा, because जितने भी आप इंटरनेशनल ट्रैवलिंग करते हैं, जितना कम आप लोगों की नज़रों में आए ना उतना ही सुकून है। जितना ज़्यादा आप लोगों की नज़रों में आते हैं उतना ज़्यादा आपको लोग रोकते हैं और फुटेज वगैरह चेक कराओ, ये क्या है वो क्या है। उसकी वजह से जो जितना आप छोटा कैमरा रखेंगे और अच्छी क्वालिटी का रखेंगे तो वही फ़ायदेमंद है। एक चीज़ मैं अब इसमें शायद मैं अगर ये वाला मॉडल ना लूँ, मैं अगले मॉडल का वेट करूँगा, तो क्योंकि इन लोगों ने DJI ने किया ही यही है कि यार ये तो हम बना ही रहे थे, चलो इसके साथ स्टिक लगा के एक और प्रोडक्ट बना देते हैं। तो क्योंकि अब ड्रोन के इनके जितने अगले मॉडल आ चुके हैं, एयर 3 और जिस तरह इनका जो प्रो मॉडल है उसके अंदर इन्होंने एक ही कैमरे के अंदर, एक ही गिम्बल के अंदर इन्होंने 2 से 3 कैमरे दे दिए हैं, एक ही वाइड एंगल, एक नॉर्मल और एक जूम। बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे ये आईफोन के अंदर 3 कैमरा होते हैं, एक नॉर्मल, एक जूम और एक जो है वाइड एंगल होता है। तो मैं चाहूँगा कि अगर ओज़मो पॉकेट के अंदर ये वाली ऑप्शन आ जाए कि इसमें 3 कैमरे हों, आप आराम से स्विच कर सको, जूम कर सको और उसको वाइड एंगल पे लेके जा सको, क्योंकि अभी जो वो कैमरा है वो उसमें आपका फेस बहुत ज़्यादा बड़ा नज़र आता है, बहुत ज़्यादा वाइड नहीं है और सिंगल कैमरा है। जब ये 3 कैमरे हो जाएंगे ना, इसके अंदर वाइड भी आ जाएगा, एक सिंपल भी आ जाएगा और एक ज़रा टेलीफोटो वाला भी आ जाएगा, तो फिर गेम ये उठ जाएगी। और I think मुझे लगता है कि मैं शायद ओज़मो पॉकेट अगर ज़रूरत पड़ी तो शायद अभी ये वाला मॉडल ले लूँ, लेकिन अगर मेरे से इंतज़ार हो गया तो मैं वेट करूँगा कि इन लोगों ने जब वो वाला लॉन्च करेंगे तो मैं वो ले लूँगा। तो ये तो था यार मेरी एक समरी जो मेरे सारे के सारे गैजेट्स थे, जो अपग्रेड थे, क्या मैंने चेंजेस की, क्या मुझे फ़ायदे हुए और क्या आप चीज़ें आपको लेनी चाहिए, क्या नहीं लेनी चाहिए। सिर्फ इसमें अगर मैं कहूँगा तो Insta360 हर एक के लेने वाली चीज़ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ बहुत ज़्यादा जो कंटेंट क्रिएशन के अंदर है सिर्फ वो लोग लें, अदरवाइज़ जो है वो हाँ। और सेकेंडली हाँ, और ये वाली चीज़ भी मुझे लगता है शायद मेरी नहीं इस्तेमाल होगी, because मैं कैमरा बहुत ज़्यादा, मोबाइल बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड का ले चुका हूँ। लेकिन अगर आपके पास ऐसा कैमरा है जो बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, उसमें स्टेबलाइजेशन नहीं है, तब आप ये ज़रूर लें। ये मेरे सिर्फ और सिर्फ जब अब मेरे कुछ प्रोफेशनल शूट्स होते हैं जहाँ पे आपको स्मूथ, बहुत स्मूथ फुटेज चाहिए होते हैं, तब मैं इसके साथ यूज़ कर लेता हूँ। अदरवाइज़ ट्रैवल के अंदर जितने गैजेट आपके पास कम हों और छोटे हों उतने ही बेहतर होता है। DSLR आज से ख़त्म, और मोबाइल भी शायद ये DJI pocket जो मुझे इतनी पसंद आ गई है, शायद ये भी ख़त्म हो जाए और मोबाइल सिर्फ और सिर्फ मेरा इंटरनेट के लिए यूज़ हुआ करेगा। तो that's all. I hope आपकी नॉलेज में इजाफा हुआ होगा, और कभी भी आपने कोई भी गैजेट्स मेरे देखने हो तो वो आप मेरे beingatraveler.com/gadgets के ऊपर जाकर अपडेट हमेशा के लिए देख सकते हैं। हर दफ़ा ऐसी वीडियो आप नहीं बना सकते। तो ये वीडियो भी इसलिए बनाई कि काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आई थी। जो मेजर अपग्रेड आया वो मेरा था मैकबुक का। तो भाई ज़हन में रखो, एडिटिंग अगर आपने करनी है और बहुत ज़्यादा तंग हो, एक दफ़ा जिगरा निकाल के आपको ये लेना पड़ेगा मैकबुक, तब आपकी ज़िंदगी में <laughs> जो फ़ायदा नज़र आएगा ना, that is अनबयानेबल। <laughs> इसी के साथ वीडियो ख़त्म करते हैं। नए ट्रैवल की मैं आजकल तैयारी कर रहा हूँ, देख रहा हूँ मुझे किस मुल्क जाना है। नए सर्दियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और सर्दियों में आपको बहुत ज़्यादा देख के जाना पड़ता है। मुझे बहुत ज़्यादा ठंड वाले इलाके नहीं पसंद, तो मैं इसी तरह देख रहा हूँ कि यार किस जगह जाया जाए। इंशाल्लाह कुछ दिनों बाद कुछ जैसी फाइनल हो जाएगा तो आपको नई सीरीज़ मिलेगी। See you in next travel destination.